बाद पेशेंट दोस में आ गई थी और बाक्षित कर रही थी शे गंटे बाद से उसको पीने के लिए पानी वगरा दिया गया जितना पाले मुमेंट हो रहा था नहीं है तो घर के लोग माता जी को कुछी भी तो इसको बीमारी का नाम पता है क्या करते हैं इसको है हेमी फैस किसल पाजम करते हूं ठीक है और यह व्यंटी रियर भी है और इसका इनाज़ भी सब्जगर समभव नहीं होता है ठीक है इसके कारण बहुत परशानी होती है छोड़ों को खीडिए तो इसके लिए शरजरी सबसे xies सबसे अच्छा गाल इनाज़ है ठीक है ब्रेन का सरजर तो मैं यह नहीं कर सकते कि कोई खत्रा नहीं लेकिन मैं यह सरजरी करता हूं मैंने पाले भी किया हुआ है भगवान की गिर्पास सबको अच्छा होता है ठीक है सरजरी के बाद फिर से ऐसा ही वीडियो बनाएंगे ताकि लोगों को बतला सकें कि इससे है इंप्रॉम्मेंट होता है ठीक है तो कितनी हो रहा है यह 4 साल की उमर से पिछले कि जान दीजिए बेचारी को कितनी तकलीफ है फिर भी बरदास्त करती तकलीफ को समझ सकता हूं मैं ऐसे पेशेंट कहीं सारे देखा हूं लोगों को लोगों की दिकत को मैं समझता हूं ठीक है जब कहीं के बाद कल या परसों कल तो थोड़ा दर्द होगा दो तीन दिन के बाद फिर एक वीडियो बनाएंगे ठीक है ताकि लोगों को बतला सकें कि इस तरह की बीमारी का इलाज है सरज़री से लोगों का अच्छा होता है है नहीं को काट कर उसके बाद ब्रेन में अंदर में खून की नली और नर्व जो एक दूसरे के आसपास होते हैं फून की नली और नर्व के बीच की दूरी को बढ़ा दिया जाता है उसके बीच में टेफलाओन या कुछ ऐसी चीज जो उस दूरी को बना करके रखे ऐसी चीज लगा देते हैं उसके बाद उसमें दर्द फिर से दुबारे दर्द या मूवमेंट नहीं होता है इसमें जो वाइट कलर का खड़ा लाइन है ना वो सेवेंट एट नाव बैटी का है और उसके भगल में जो लाल रंग का मतलब आट्री है वो बेन नहीं है वही उसको फित कर रहा है जो उपर में वाइट है वो हड़ी है डूरा मेटर है और जो उपर से नीचे आता हुआ दिख रहा है देखो एक सफेद और एक लाल अगर आसपास में है ना वो सफेद वाला नाव है और लाल वाला खुंकी नली है हम उस दोनों के बीच में जफलान पैच डालने वाले हैं तरजरी की लगभग चार घंटे चली और यह सरजरी के आठ गंटे बाद की का वीडियो है जिसमें सरजरी के तुरंट बाद पेशेंट भोस में आ गई थी और बात्चित कर रही थी छे गंटे बाद से उसको पीने के लिए पानी वगएर दिया गया जितना पहले मोमेंट हो रहा थ सऋस्टत पा लाण नहीं है तो घर के लोग माता जी को कुसी भी है और रोगी भी अंधिक है क्रेक्ण और यह सरजरी कर इसका नतीजह अच्छा होता है इसमें कोई कॉंप्लिकेशन बहुत कम ही होता है बदकिस्मति हो तभी कउंप्लिकेशन होता है नहीं तो ऐसा कुछ उ ठीक और ये सर्जरी का मिशान है ठीक है आज घर जा रहे हैं और अगले सब्ता आकर शिलाही निकलवाना है ठीक है